नमस्कार, आप देख रहे हैं news broadcast चौबीस और मैं हूं आपके साथ अंजू भाटी। साइबर सिटी गुरुग्राम में सदियों पुराना मां शीतला के दरबार में नवरात्रों के पहले ही दिन भक्तों का तांता देखने को मिला। दूर दराज से भक्त आकर शीतला माता के दर्शन कर रहे हैं। आपको बता दें कि पहली नवरात्रि पर दुर्गा माता के स्वरूप शैलपुत्री के रूप में पूजा की जाती है। हिमालय की पुत्री होने के कारण माता को शैलपुत्री का नाम दिया गया था। यह भी कहा जाता है कि पहले नवरात्र पर मां का व्रत करने और दर्शन करने मात्र से ही सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं और स्वास्थ्य समृद्धि के साथ साथ सम्मान में भी वृद्धि होती है। आपको बता दें कि वहीं मंदिर में सुरक्षा के मद्देनजर haryana पुलिस के जवान चप्पे चप्पे पर तैनात हैं। मंदिर परिसर में सी सी टी वी कैमरे से निगरानी की जा रही है। मां के दर्शन करने आए भक्तों की माने तो इस मंदिर में जो भी भक्त सच्चे दिल से मां की पूजा अर्चना करता है, मां उनकी मनोकामनाएं पूरी करती हैं। आपको बता दें कि माता शीतला श्राइन बोर्ड की तरफ से भक्तों के लिए ठहरने, प्रसाद, पानी और बैठने की व्यवस्था भी की गई है, जिससे मंदिर के अंदर भक्त आसानी से दर्शन कर सकें। इसी सबको ध्यान में रखते हुए एक लंबी ग्रिल के मार्ग को भी बनाया गया है। शीतला माता मंदिर में भी भीड़ होने के कारण विशेष व्यवस्था की गई है, जिससे भक्तों को किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। आपको बता दें कि ये मंदिर सदियों पुराना मंदिर है। बताया जाता है कि महाभारत काल के समय से ही इस मंदिर का निर्माण किया गया था। गुरुग्राम गांव में दादा सिंधा को स्वप्न में देवी ने दर्शन देते हुए कहा था कि मेरी मूर्ति की स्थापना करो, जो कि पिंचोकरा वाले झोड़ में दबी हुई है, जिसके बाद से मां की मूर्ति की स्थापना हुई। मां के दरबार में जो भी भक्त हाजिरी लगाता है, मां उनकी मनोकामना जरूर पूरी करती है।
नाम बताइएगा अपना।
हरिओम भारद्वाज।
हरिओम जी, आज नवरात्र का पहला दिन है और कौन सी देवी की आज जो नवरात्र है आज का?
आज नवरात्रों का पहले दिन है। माँ भगवती शैलपुत्री का विशेष रूप से आज पूजन है। सोमवार का दिन है। माँ भगवती शीतला माता मंदिर में लोगों की लाइन लगी हुई है। मंदिर प्रशासन ने मंदिर को बड़ा खूब सुंदर सजाया है। मंदिर प्रशासन ने सुरक्षा कर्मियों के लिए इंतजाम की सुरक्षा के इंतजाम किए हैं, सी सी कैमरे बढ़ाए हैं और कर्मचारियों की संख्या बढ़ाई है, जिससे लोगों का सुविधा पैदा ना हो।
अब कब तक माता के दर्शन कर सकते हैं? क्योंकि अब
मंदिर नवरात्रों में चौबीस घंटे के लिए ओपन रहेगा। चौबीस घंटे में आए, माँ भगवती के दर्शन करें, जिससे लोग ज़्यादा भीड़ ना इकट्ठी हो, धक्का मुक्की ना हो। मंदिर प्रशासन चाहता है कि सब आराम से दर्शन करें।
इस नौ दिन के दौरान कैसी क्या विशेष पूजा रहेगी माँ के लिए?
माँ भगवती की नौ दिन के लिए यहाँ माँ भगवती के दरबार में नवमी के दिन यहाँ पर विशेष यज्ञ पूजा पाठ होती है, भंडारा होता है, कन्या पूजन होता है। हर वर्ष हर वर्ष की भांति अब की बार भी माँ भगवती का कलश स्थापन जो हुआ है सवा नौ बजे शुरू होगा और माँ भगवती के दरबार में माँ की कृपा से नौ दिन तक पाठ होंगे और फिर नौवीं के दिन हवन होगा, भंडारा होगा।
आपको बता दें कि मंदिर में उत्तर भारत से नहीं बल्कि अन्य प्रांतों से भी लोग यहां दर्शन करने के लिए आते हैं। साल में दो बार यहां मेला लगता है। नवरात्रों में यहां भक्तों की भारी भीड़ रहती है। जहां पहले मंदिर निजी हाथों में था, वहीं जब से सरकार के हाथों में आ गया है तब से मंदिर की दशा निराली होती जा रही है। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए news broadcast चौबीस। नमस्कार।